हैं लू दोस्तो स्वागत है आप सभी का आपके अपनी YouTube चैनल में दोस्तो मैं आशा करता हूँ कि जो मैंने आपका पहले वीडियो बनाया था परथिसत का तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा अगर आप उसे समझना चाहते हैं और फिर से अगर समयना चाहते हैं तो तो आज मैं उसी टाइब का कोश्चन को और इजी तरीक से मतलब नेक्स जो ट्रीक है मैंने उस वीडियो में आपको नेक्स ट्रीक बताऊंगा जो उससे भी इजी है ताज उसी को हम लोग पढ़ने वाला है और देखेगा कि कैसे आपको कोश्चन जो आंसर है वह आपका बना पार है कि ने पार है ठीक है तो देखे इस टाइब का जो कोश्चन रहता है उसमें आपको किसी एक ही सेंख्या में आपको विर्धी और आपका उसमें कमी करके दिया रहेगा तो इस टाइब से आपको बनाना है ठीक है या तो दोनों विर्धी दे सकता या फिर एक वि किसी सैंख्या है इसमें 10% की कGUरी बादमें बड़ी हुई सैंख्या में 10% की कमी करने पर प्राप सैंख्या करना है सबसे पहले क्या बोल रहा कि Feel die 10% कर तो तो दिखिए, जो मूल संक्या रहता, वो हम लोग कितना लेते हैं? सो लेते हैं, ठीक है? जाब उसमें हम लोग 10% बिर्दी कर देंगे, तो कितना हो जाएगा? 110 हो जाएगा. ठीक है, तो पहला आले में क्या बोल रहा है कि 10% बिर्दी, तो क्या हो जाएगा 110 बटा 100 यह अब देखिए 110 बटा 100 पहले अगर 100 था तो 10% बेर्दी करने के बाद कितना हो जाएगा 110 हो जाएगा ठीक है यह हमारा पहला काम हो गया second हमारा क्या बोन रहा है कि 10% की कमी करने पर ठीक है तो अगर पहले हमारा 100 था तो फर 10% की जब हम लोग कमी करेंगे तो कितना हा जाएगा 90 आ जाएगा तो इंटो करके आपको उसी संख्या कहाने इसलिए हम लोगे आपर इंटो कर रहे है तो इन्टो करके आपको 90 बटा 100 लिखना है इसके बाद आपको एक काम आपको करना है कि नीचे आपको किसी भी तरह नीचे आपको किसी भी तरह 100 रखना है चाहिए आप किसी भी तरह काटे आपको नीचे सिफ 100 ही रखना है ठीक है कि उसी के रेस्पेक्ट हमको प्रतिसत कमी है वो आपको निकालना है तो निचे आपको हमेशे याद रखना है कि निचे हमेशे आपका 100 आना चाहिए आप किसी पी तरह काटे point में रखे लेकिन निचे 100 आना ही चाहिए अप यहाँ देखे हम लोग 0-0 काट दे हैं पर तो उपर में अगर मल्टिपिल्याइ करते हैं तो 99 पाल नीची कि आहरा है रहतल करने हैं आप नीची से आपको वहरता हैं वरीधी पाल में षमकित्द ही और बीण ही हायँ अगर नीची से उपतन आप रहा हैं गर यह करत व और कम यह ठीघा ही तो उपर में अगर कमी है, तो कमी लिखना है, और अगर रुपस में ज्यादा है, तो विर्धी लिखना है, यहाँ पर देखें, उपर आपका 99 है, नीचे आपका 100 है, मतलब क्या हो रहा है, एक की कमी हो रहा है, तो डारेट आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक परतिसत की कमी, ठीक है आपको समझ में आ गया होगा अब हम लोग next question को solve करते हैं इसी method से देखिए इस question में क्या बोल रहा है कि एक पुस्तक के मुल में 25% की कमी करने के बाद प्राप्त मुल में 20% विर्धी करने पर मुल में सूत परिवर्थन क्या होगा मतलब कोई पुस्तक का मुल है सबसे पहले उसमें हम लोग 25% की कमी कर रहे हैं ठीक है उसके बाद उसमें हम लोग 20% की विर्धी कर रहे हैं तो हमारा जो आंत में जो मुल लाएगा वो आपका कितना होगा यह आपको बताना है तो देखे, सबसे पहले क्या बोल रहा है कि 25% की कमी है तो हमको नीचे कितना लेना है, 100 लेना है इसमें अगर हम लोग 25% की कमी कर देंगे तो कितना हो जाएगा आपका 75 हो जाएगा, यह पर कमी बोला है इसलिए हम लोग घटा देंगे, ठीक है आप हमिस्सा आपको याद रखना है, मैंने आपको बार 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 बताया, कि नीचे आपको 100 ही रखना है, ठीक है, 100 रखेंगे, तो आपको जो आंसर है, वो complicated नहीं होगा, और बहुत ही within second में आपका आंसर आ जाएगा, तो देखें, पहले हम लोग 0 स 0 काट देते हैं, यहां स हम लोग 5 से काटते हैं, क्या हो जाएगा, 15, 75, 15, 5, 10, 12, ठीक है, यह आपका हो गया, फिर से मैं आपको बताने वाला हूं, कि देखें, सबसे पहले क्या बोल रहा है, कि 25% की कमी, मतलब नीचे आपका 100 आजाएगा, उपर में आपका क्या आजाएगा, 75, ठीक है, second में आप नीचे आपका 100, और उपर क्या हो जाएगा, आपका विरिधी हो रहा अब 20%, तो एक सम में 20 जोड देंगे, क्या आजाएगा, आपका 120, अब इसको मलोग जिससे काटेंगे, तो पहला जिरो, पहला जिरो में आपका कट गया, 5, 15, 75, और 5, 12, 10, अब दो से यहाँ आपका 6 को कर देंगे, आप देखें, आपका क्या जाएगा, 15, 90, और आपका 100, नीचे आपका 100 रहना है, किसी भी हालत में 100 रहना है, आप देखें यहाँ आपका क्या होब रहना है, तो कितना का कमी हो रहा है, तो 10, तो 10% की आपका कमी, इसका option दी, right answer हो जाएगा, ठिक है, तो इस त टैप का कोशन को बताऊंगा तो आप वीडियो को लाई जरूर कीजिएगा